Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं class 8 के कंप्यूटर के एक और चैप्टर को, जो कि है Machine Learning. तो Machine Learning के नाम से जो है आपका इस चैप्टर दे रखा है, वो आपकी बुक में अलग-अलग चैप्टर नंबर पर दिया हुआ हो सकता है। तो इस चीज़ से आप लोग कंफ्यूज मत होना। अगर आपकी बुक में कोई भी ऐसा चैप्टर है जहाँ पे कि Machine Learning की बात की जा रही है या Machine Learning से रिलेटेड कोई भी चैप्टर है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड कोई भी चैप्टर है, तो आपको ये वीडियो पूरा देखना है, जिससे कि जो आपके सारे के सारे डाउट जो है Machine Learning के रिगार्डिंग क्लियर हो जाएँ। तो चलिए ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते हुए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होती क्या है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, आजकल जो है ai का टाइम चल रहा है, हर कोई जो है ai को यूज़ कर रहा है, हर कंपनी जो है ai का इंप्लीमेंटेशन कर रही है। तो ये एक्चुअली में ai है क्या, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक्चुअली में होती क्या है? तो देखिए ai की अगर हम बात करें तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, एक टेक्नोलॉजी है that makes machine think like human beings. मतलब कि एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि मशीन्स के अंदर ये कैपेबिलिटी डाल देती है कि वो ह्यूमन बीइंग की तरह सोचने लगती हैं। जैसे ह्यूमन बीइंग सोचते हैं उसी तरीके से जो है मशीन सोचने लगती हैं। और देखिए मशीन की मैं बात कर रहा हूँ, कोई भी ऐसी डिवाइस जिसको कि प्रोग्राम किया जा सकता हो, वो क्या है, एक मशीन है। देखिए मशीन्स तो और भी होती हैं, लेकिन यहाँ पे स्पेसिफिकली हम बात कर रहे हैं ऐसी मशीन्स की जिनको कि प्रोग्राम किया जा सकता हो। तो सिंपल टर्म में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, एक टेक्नोलॉजी है जो एक कैपेबिलिटी दे देती है मशीन्स को कि वो एक तरीके से ह्यूमन बीइंग की तरह सोचने लगती हैं। अगर दूसरे तरीके से हम इसको समझें तो it is ability of machine to understand its environment and make decision in order to achieve definite goal. मतलब कि दूसरे तरीके से आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है, मशीन्स की एक कैपेबिलिटी होती है, एक एबिलिटी होती है जिसमें कि मशीन क्या करती है, अपने एनवायरनमेंट से सीखती है और उसके बाद में जो है फ्यूचर में उसी तरीके से डिसीजन वो ले लेती है। जैसे ह्यूमन बीइंग करते हैं, अपने एनवायरनमेंट से चीज़ों को सीखते हैं और उसी के हिसाब से क्या करते हैं, डिसीजंस को लेते हैं। तो उसी तरीके से जो है आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऐसी कैपेबिलिटी है मशीन्स की जिसमें कि मशीन जो है वो अपने एनवायरनमेंट से सीखती है और उसके बाद में जो है फ्यूचर में उसी के अकॉर्डिंग डिसीजन लेती है। तो ये हो जाएगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। और देखिए जो ai है ये क्या है, अम्ब्रेला टर्म है। मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर ही बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जो Machine Learning हम पढ़ेंगे वो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का पार्ट होती है। इसके अलावा deep learning जो है वो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ही क्या है, सबसेट है। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो क्लियर हो चुका होगा। अब हम बात कर लेते हैं Machine Learning की कि एक्चुअली में Machine Learning होती क्या है। तो देखिए Machine Learning क्या करती है, machine learning enables machines to learn independently with experience. मतलब कि Machine Learning से जो है, जो मशीन है वो क्या कर सकती है, अपने एक्सपीरियंस से सीख सकती है। जिस तरीके से ह्यूमन बीइंग जो है अपने एक्सपीरियंस से सीखते हैं उसी तरीके से मशीन क्या कर सकती है, एक्सपीरियंस से सीख सकती है। इसमें जो है आपको हर टास्क के लिए प्रोग्राम करने की ज़रूरत नहीं होती है मशीन को। मतलब कि Once a machine is programmed, it quickly learn about the other scenario and provide a new solution. Simple way में कहें अगर हम तो मशीन को जो है हर टास्क के लिए आपको प्रोग्राम करने की ज़रूरत नहीं होती है। आपने क्या करा, एक टास्क के लिए प्रोग्राम करा और उससे रिलेटेड टास्क को जो है वो मशीन अपने आप से सीख लेगी और उसका जो है सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कर देगी। जैसे कि ह्यूमन बीइंग एक्सपीरियंस से चीज़ों को सीखते हैं और क्या करते हैं, जो भी उनके एक्सपीरियंस होते हैं उससे रिलेटेड अगर उनके सामने प्रॉब्लम्स आती हैं या कोई भी सिचुएशन आती है फ्यूचर में तो उसका सोल्यूशन जो है वो अपने एक्सपीरियंस के बेस पर वो कर देते हैं। तो इसी तरीके से ये कैपेबिलिटी मशीन के अंदर भी आ जाती है कि मशीन को जो है आपने किसी भी टास्क के लिए प्रोग्राम करा तो उससे सिमिलर टास्क के लिए जो है आपको दोबारा से प्रोग्राम करने की जरूरत नहीं है, वो खुद से सीख लेगी कि उससे सिमिलर टास्क को किस तरीके से परफॉर्म किया जाएगा। जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए आपने मशीन को प्रोग्राम करा दो नंबर का सम करने के लिए, जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पे इस तरीके से लिख दूँ टू प्लस टू, तो यहाँ पे देखिए मान लीजिए इस तरीके से हमने दो नंबर का सम करने के लिए मशीन को प्रोग्राम कर दिया है, कंप्यूटर को प्रोग्राम कर दिया है, तो कंप्यूटर क्या करेगा, दो नंबर का सम कर देगा। लेकिन Machine Learning में क्या होगा, दो नंबर का सम करना तो वो सीख ही गया, इसके अलावा तीन नंबर का सम कैसे करना है, चार नंबर का सम कैसे करना है, पाँच नंबर का सम कैसे करना है, ये चीज़ वो ऑटोमेटिक सीख जाएगा। उसे सम करना आ गया, अब आप जो है उससे दो नंबर का सम करवाइए, चार नंबर का सम करवाइए, पाँच नंबर का सम करवाइए, वो ऑटोमेटिक क्या है इस चीज़ को सीख गया है। तो ये क्या है, एक तरीके की Machine Learning है। Machine Learning में ये चीज़ होती है कि कंप्यूटर जो है एक प्रोग्राम से चीज़ें सीख के उसको जो है दूसरे टाइप के चीज़ों में इंप्लीमेंट कर देता है, मतलब दूसरे टाइप के प्रोग्राम में इंप्लीमेंट कर देता है। कोई फ्यूचर में आप प्रॉब्लम देंगे उससे रिलेटेड तो उसका सोल्यूशन जो है वो ऑटोमेटिक निकाल के आपको दे देगा। तो इसीलिए आजकल के टाइम में Machine Learning का बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है। It is use to train a model and make prediction and decision without any hardcore programming. मतलब कि Machine Learning को बेसिकली मॉडल को ट्रेन करने के लिए यूज किया जाता है, जिससे कि फ्यूचर में प्रेडिक्शन की जा सके या फिर डिसीजन लिए जा सके बिना किसी हार्डकोर प्रोग्रामिंग के। मतलब कि हर टास्क को करने के लिए प्रोग्राम करने की जरूरत नहीं है। एक टास्क को करने के लिए जो आपने कंप्यूटर को प्रोग्राम कर दिया तो उससे सिमिलर जो भी टास्क होंगे वो कंप्यूटर ऑटोमेटिक परफॉर्म कर देगा, उससे रिलेटेड सॉल्यूशन वो अपने आप निकाल देगा। तो I hope आप लोग को Machine Learning क्लियर हो गया होगा। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा हम deep learning को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया Machine Learning क्या है, ai का पार्ट है, मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का पार्ट है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो क्या हो गया, ब्रॉडर टर्म हो गया। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है ये मैं आपको बता ही चुका हूँ, एक एबिलिटी है मशीन की, जिसमें कि मशीन्स के पास में एक एबिलिटी आ जाती है कि वो जो है ह्यूमन इंटेलिजेंस की तरह वर्क कर सकती है, जैसे ह्यूमन बीइंग सोचती है उसी तरीके से वो सोच सकती है। इसके अलावा मैंने Machine Learning आपको बता दिया, तो Machine Learning को थोड़ा सा और क्लियरली यहाँ पर समझ सकते हैं। Machine Learning क्या है, एक एल्गोरिथम है to incorporate intelligence into machine, मतलब कि मशीन्स के अंदर इंटेलिजेंस को डेवलप करने का एक एल्गोरिथम है, जिसमें कि जो लर्निंग होती है वो मशीन की वो ऑटोमेटिक होती है पास्ट के डेटा के बेस पे। जो भी आप पास्ट में डेटा दे रहे हैं उसको सीख के मशीन क्या करती है, ऑटोमेटिक लर्निंग करती है। तो that is called machine learning. ये चीज़ मैंने आपको ऑलरेडी बताई दी है। इसके अलावा अगर हम बात करें deep learning की, तो deep learning क्या है, deep learning भी एक एल्गोरिथम है that mimic human brain to incorporate intelligence into machine. मतलब कि ये भी एक एल्गोरिथम है जिसमें कि जो है ह्यूमन ब्रेन को मिमिक किया जाता है, जिससे कि जो इंटेलिजेंस है वो मशीन के अंदर और बेहतर तरीके से डेवलप की जा सके। तो इस तरीके से तीन मेन टर्म थे जो कि मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं, मुझे लग रहा है आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे। अब हम बात करते हैं कि Machine Learning की ज़रूरत होती क्या है, नीड ऑफ Machine Learning, इसकी क्या नीड होती है। तो Machine Learning की नीड इसलिए होती है because machine learning enable computer to learn and make prediction और decision based on data without being explicitly program for each task. मतलब कि हर काम को करने के लिए आपको अलग से प्रोग्रामिंग करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। Machine Learning ये फैसिलिटी देती है कंप्यूटर्स को कि वो जो है खुद से डेटा को एनालाइज करके चीज़ों को सीख पाएँ। जो भी डेटा उन्हें दिया जा रहा है उस डेटा को एनालाइज करके जो है वो चीज़ों को सीख पाएँ। तो ये कैपेबिलिटी जो है Machine Learning की हेल्प से कंप्यूटर्स में आ जाती है, जिससे कि जो भी डेटा कंप्यूटर में दिया जा रहा है उस डेटा को एनालाइज करके कंप्यूटर खुद से चीज़ों को सीख पाए। क्योंकि मशीन्स में या फिर कंप्यूटर्स की अगर हम बात करें उसमें Machine Learning का फीचर नहीं होगा तो कंप्यूटर जो है खुद से चीज़ों को नहीं सीखेगा और फिर आपको क्या करना पड़ेगा, हर टास्क के लिए जो है प्रोग्राम बनाना पड़ेगा। मतलब कि हर टास्क के लिए आपको प्रोग्रामिंग करने की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो इसीलिए इस चीज़ से बचने के लिए Machine Learning को इंप्लीमेंट किया जाता है कि जो मशीन है वो खुद से सीख पाए। जो कंप्यूटर है उसमें एक प्रोग्राम दिया है तो उस प्रोग्राम को एनालाइज करके उससे सिमिलर प्रॉब्लम्स को जो है वो क्या कर सके, खुद से सॉल्व कर सके, उससे सिमिलर जो भी प्रेडिक्शन है वो खुद से कर पाए। तो ये चीज़ करने के लिए Machine Learning की रिक्वायरमेंट होती है, Machine Learning की नीड होती है। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि Machine Learning की रिक्वायरमेंट क्या होती है। और इसके अलावा देखिए Machine Learning की हेल्प से क्या होता है, मशीन जो है वो अपनी परफॉर्मेंस को ऑटोमेटिकली इंप्रूव कर लेती हैं। देखिए जो भी चीज़ें वो सीख रही हैं तो उस चीज़ को सीख के वो क्या करती हैं, अपनी परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर लेती हैं, क्योंकि सिमिलर मिस्टेक को वो बार बार रिपीट नहीं करती हैं। अगर आपने एक टाइप का प्रोग्राम दिया है तो उससे सिमिलर चीज़ों को जो है वो ऑटोमेटिक सॉल्व कर लेती हैं, ऑटोमेटिक सीख जाती हैं। जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था कि टू नंबर का सम करना अगर आपने कंप्यूटर को सिखा दिया तो तीन नंबर का कैसे करना है, चार नंबर का कैसे करना है, अगर Machine Learning का फीचर किसी कंप्यूटर में या फिर मशीन में है तो वो ऑटोमेटिक इस चीज़ को सीख लेगी और साथ ही में क्या होगी वहाँ पे उसकी परफॉर्मेंस भी इंप्रूव हो जाएगी। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Machine Learning की रिक्वायरमेंट क्या होती है। अब हम बात करते हैं कि जो Machine Learning सिस्टम होता है ये वर्क किस तरीके से करता है। देखिए यहाँ पे जो है मैंने काफ़ी सारा लिखा हुआ है, तो अगर आप चाहें तो उसको रीड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ रीडिंग नहीं करूँगा, मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा जिससे कि जो आप चीज़ों को समझ पाएँ। तो देखिए Machine Learning सिस्टम होता है वो वर्क किस तरीके से करता है। Machine Learning सिस्टम में जो है सबसे पहले क्या करा जाता है, जो ट्रेनिंग डेटा होता है उसको जो है Machine Learning algorithm में फीड किया जाता है। यहाँ पे आपके पास में कोई भी ट्रेनिंग डेटा रहेगा, उस ट्रेनिंग डेटा को क्या करेंगे आप Machine Learning algorithm में फीड करेंगे। एक Machine Learning algorithm होगा, अभी देखिए मैं बता भी दूँगा कि Machine Learning algorithm होता क्या है। तो Machine Learning algorithm में बेसिकली ट्रेनिंग डेटा को फीड किया जाता है। अब ट्रेनिंग डेटा क्या होगा, देखिए जैसा मैंने आपको यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे बताया कि मान लीजिए आपको एक प्रोग्राम बनाना है दो नंबर का सम करने के लिए, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया टू प्लस टू, तो इसके लिए आप कुछ ना कुछ कोडिंग करोगे, मतलब कि दो नंबर का एडिशन करने के लिए आप कुछ ना कुछ कोडिंग करोगे। तो जो कोडिंग होगी, जो प्रोग्राम होगा, वो एक्चुअली में क्या है, एक तरीके का ट्रेनिंग डेटा है, उसको आप यहाँ पे फीड कर दोगे Machine Learning algorithm में, और उस डेटा से क्या होगा, यहाँ पे एक मॉडल होता है, उस मॉडल को ट्रेन किया जाएगा। मतलब कि जो डेटा है इसको दिया गया Machine Learning algorithm में, और यहाँ से जो है इससे ट्रेन किया जा रहा है इस मॉडल को। तो ये जो मॉडल होगा इसको ट्रेन किया जाएगा, और तब तक ट्रेन किया जाएगा जब तक कि ये पूरे तरीके से ट्रेन ना हो जाए, मतलब कि इसको अच्छे तरीके से ट्रेन किया जाएगा। और ट्रेन करने के बाद में यहाँ पे दिया जाएगा टेस्ट डेटा, मतलब कि ये चीज़ चेक करने के लिए कि जो हमारा मॉडल है जिसको हमने ट्रेन करा है वो प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे जो है टेस्ट डेटा दिया जाएगा। जैसे कि मान लीजिए दो नंबर का सम करने के लिए ट्रेन करा है तो यहाँ पे दो नंबर का सम निकाल के देखा जाएगा, उसके बाद में तीन नंबर का सम निकाल के देखा जाएगा। तो एक तरीके से टेस्ट किया जाएगा, और अगर ये सही तरीके से वर्क कर रहा है तो उसके बाद में फिर यहाँ पे रियल डेटा दिया जाएगा, मतलब कि एक्चुअल जो डेटा होगा वो उसके बाद में दिया जाएगा। जो हमारे पास डेटा है उससे डिफरेंट डेटा यहाँ पे दिया जाएगा, रियल डेटा, और उसके बेसिस पे जो है यहाँ पे फिर एक्यूरेट रिजल्ट जो है वो आपको देखने को मिलेंगे। जो भी प्रेडिक्शन है उस डेटा के बेस पे वो करेगा। तो इस तरीके से जो है Machine Learning सिस्टम जो है हमारा वर्क करता है। मुझे लग रहा है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अगर किसी को थोड़ा बहुत डाउट रह गया है तो देखिए अगली स्लाइड में जो है वो भी आपका क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए कि जो है आपको एक एरिया का वेदर प्रिडिक्ट करने के लिए बोला जाए कि आपको जो है किसी पर्टिकुलर एरिया का वेदर प्रिडिक्ट करना है कि उस एरिया में किस मंथ में कैसा वेदर रहता है, भाई किस मंथ में बारिश होती है, किस मंथ में जो है ठंड रहती है, किस मंथ में जो है गर्मी रहती है। मतलब कि इस तरीके से आपको एक सिस्टम बनाना है, एक प्रोग्राम बनाना है, कह सकते हैं कंप्यूटर आपको डेवलप करना है, कंप्यूटर हो सकता है, मशीन हो सकती है, तो उसको इस तरीके से ट्रेन करना है जिससे कि जो है वो उस एरिया के वेदर को प्रिडिक्ट कर पाए। तो इस काम को करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले जो आप कलेक्ट करेंगे वहाँ पे प्रीवियस डेटा, मतलब कि उस एरिया में कैसा वेदर रहता है। तो आप प्रीवियस ईयर का डेटा लेंगे, प्रीवियस वन ईयर का ले सकते हैं या टू इयर्स का ले सकते हैं, तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि किस किस तरीके का वेदर किस किस मंथ में रहता है। तो वो डेटा आप कलेक्ट कर लेंगे, तो वो जो डेटा आपने कलेक्ट करा है वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका ट्रेनिंग डेटा। वो एक तरीके का ट्रेनिंग डेटा है, और उस डेटा को आप क्या करेंगे, यहाँ पे Machine Learning algorithm में फीड कर देंगे कि भाई इस इस मंथ में इस इस तरीके का वेदर यहाँ पे रहता है, कब तूफान आता है, कब बारिश होती है, वो सारा डेटा आप कलेक्ट कर लेंगे वहाँ का, उस एरिया का, कि भाई पिछले एक साल में, दो साल में या पाँच साल या दस साल में जो है यहाँ पे किस तरीके का वेदर रहता है। तो उसके हिसाब से सारा डेटा आपने कलेक्ट करा और वो आपका ट्रेनिंग डेटा हो जाएगा। और उस ट्रेनिंग डेटा को आपने क्या करा, यहाँ पे डाल दिया, किसमें डाल दिया आपने, Machine Learning algorithm में, इसमें जो है आपने फीड कर दिया। अब इसमें फीड होने के बाद में क्या होगा, यहाँ पे आपके पास में एक मॉडल होगा और उस मॉडल को जो आप क्या करेंगे, इस डेटा से ट्रेन करेंगे। मतलब कि ट्रेनिंग दी जाएगी इस मॉडल के लिए कि भाई यहाँ पे जो है इस मंथ में ऐसा वेदर रहता है, किस मंथ में बारिश होती है, वो सारा जो डेटा है वो इस मॉडल को ट्रेन करेगा। और ट्रेन करने के बाद में यहाँ पे फिर दिया जाएगा टेस्ट डेटा, मतलब कि मॉडल को टेस्ट करने के लिए यहाँ पे टेस्ट डेटा देंगे, जैसे कि हम ये चेक करेंगे कि जो हमने यहाँ पे डेटा फीड करा है उसी के हिसाब से मॉडल वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है।
आउटपुट जो है उसी तरीके से आ रहा है या नहीं आ रहा है, वेदर को ये सही तरीके से प्रिडिक्ट कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे चेक होंगी। और अगर ये सही तरीके से काम कर रहा होगा तो उसके बाद में हम यहाँ पे रियल डेटा देंगे, मतलब कि एक्चुअल डेटा देंगे। भाई हम जो है यहाँ पे दे सकते हैं कि भाई अगले मंथ में किस तरीके का वेदर रहने वाला है, वो डेटा देंगे जो कि रियल डेटा होगा। अब हमें प्रिडिक्शन करवानी है तो इस तरीके से यहाँ पर डेटा देंगे तो उसी के हिसाब से यहाँ पे प्रिडिक्शन निकाल के ये आपको देगा। और फिर जो है आप नेक्स्ट मंथ में चेक कर सकते हैं कि जो आपका रिजल्ट आया था वो एक्यूरेट आया था या नहीं आया था। तो इस तरीके से जो है ये Machine Learning सिस्टम वर्क करता है। मुझे लग रहा है आप लोगों को पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा कि Machine Learning सिस्टम क्या होता है और ये किस तरीके से वर्क करता है। अब देखिए, हो सकता है आपके माइंड में डाउट आ रहा हो कि जो यहाँ पे Machine Learning algorithm होता है ये क्या होता है, तो इसको भी मैं क्लियर कर देता हूँ। देखिए, Machine Learning algorithm की अगर हम बात करें तो Machine Learning algorithm है क्या, ये जो है एक कंप्यूटेशनल टेक्निक है या फिर आप कह सकते हैं प्रोसीजर है जो ये फैसिलिटी देता है किसको, Machine Learning सिस्टम को, कि वो जो है डेटा से सीख पाए, जो भी डेटा उसको दिया जा रहा है उस डेटा से वो सीख पाए और साथ साथ क्या कर पाए, प्रिडिक्शन कर पाए या फिर प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाए। मतलब कि कह सकते हैं एक तरीका है जो कि Machine Learning सिस्टम को ये फैसिलिटी देता है कि जो डेटा उसको दिया जा रहा है वो उससे चीज़ों को सीख ले। तो इस तरीके से जो है आपका Machine Learning algorithm होता है। मुझे लग रहा है आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा। अब देखिए, बहुत सारे टाइप के Machine Learning algorithm होते हैं, अलग-अलग डेटा के लिए अलग-अलग मशीन एल्गोरिथम हो सकता है। तो डिफरेंट टाइप के मशीन एल्गोरिथम होते हैं, तो चलिए उनको डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन से टाइप के Machine Learning algorithm होते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो मेनली थ्री टाइप के Machine Learning algorithm होते हैं, जिसमें कि पहला है supervised learning algorithm, दूसरा है अनसुपरवाइज लर्निंग एल्गोरिथम और तीसरा है रीइंफोर्समेंट लर्निंग एल्गोरिथम। तो ये तीन जो है लर्निंग एल्गोरिथम होते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने डायग्राम भी बना दिया इनका, और इनको जो अभी हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे तो आपको और ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। तो चलिए इन तीनों को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे supervised learning algorithm को। तो देखिए, supervised learning algorithm की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो है सुपरविज़न होता है, मतलब कि जो मॉडल होता है उसको सुपरवाइज किया जाता है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अगर हम बात करें तो एक छोटा बच्चा होता है, जैसे मैंने यहाँ पे इमेज में लगा रखा है, तो एक छोटे बेबी को जो है चलना जब सिखाया जाता है तो उसका सुपरविज़न किया जाता है, मतलब कि उसका ध्यान रखा जाता है, जो बड़े लोग होते हैं उसका ध्यान रखते हैं, उसको सुपरविजन में जो है टीच करते हैं किस तरीके से चलना है। अगर जो है वो गिरने वाला होता है तो उसे पकड़ लेते हैं, तो उसे जो है बताया जाता है कि किस तरीके से तुम्हें चलना है, किस तरीके से कदम रखने हैं, सुपरविजन करके उसको सिखाया जाता है। तो इसी तरीके से जो Machine Learning मॉड्यूल होता है इसमें भी क्या होता है, सुपरविजन होता है। यहाँ पे लेवल डेटा सेट होते हैं जो एक तरीके से इनपुट का काम करते हैं। तो ये इनपुट जो है एक तरीके का ट्रेन डेटा होता है जो कि एक्ट करता है as a supervisor to teach model to predict the output. मतलब कि ये सुपरवाइज करता है मॉडल को और मॉडल जो है फिर इसकी हेल्प से ही चीज़ों को सीख लेता है कि किस तरीके से चीज़ें करनी है। तो यहाँ पे जो है ट्रेनिंग डेटा को तब तक मॉनिटर किया जाता है यूज़र के द्वारा जब तक कि जो प्रिडिक्शन है या फिर जो आप कह सकते हैं रिजल्ट है वो एक्यूरेसी के लेवल तक ना पहुँच जाए।
जब तक कि एक्यूरेट आउटपुट ना मिल जाए तब तक जो है इसको मॉनिटर किया जाता है। जैसे कि हम बच्चे को मॉनिटर करते हैं जब तक कि बच्चा अच्छे से चलना ना सीख जाए। तो इसी तरीके से supervised learning algorithm वर्क करता है। तो इसको और क्लियरली यहाँ पे देखिए इमेज की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि इसमें होता क्या है, यहाँ पे लेवल डेटा दिया जाता है, जिसमें कि लेवल दे रखे होंगे कि यहाँ पे ये जो शेप है वो रेक्टेंगल की है, ये जो है सर्कल की है, ये ट्रायंगल की है, ये हेक्सागन की है। मतलब कि यहाँ पे लेवल लगे हुए होंगे। तो यहाँ पे Machine Learning मॉड्यूल क्या करेगा, जब इसको इस तरीके का डेटा दिया जाएगा तो ये लेवल डेटा से क्या करेगा, आइडेंटिफाई कर लेगा कि ये वाली जो शेप है वो क्या है, वो रेक्टेंगल है, और इसी के अकॉर्डिंग आपको आउटपुट देगा। जैसे कि यहाँ पे इसको आइडेंटिफाई कर लेगा भाई ये क्या है, ये ट्राइंगल है, और इसके बाद में जब प्रेडिक्शन देगा तो ये बता देगा आपको ये ट्राइंगल है, ये सर्कल है। तो इस तरीके से यहाँ पर लेवल डेटा होगा और लेवल डेटा की हेल्प से क्या करेगा, आइडेंटिफाई करेगा जो भी इनपुट इसको दिया जाएगा और उसी के बेस पे आउटपुट देगा या फिर आप कह सकते हैं प्रेडिक्शन करेगा। तो इस तरीके से supervised learning algorithm वर्क करता है। मतलब कि एक तरीके से कह सकते हैं यहाँ पे लेवल डेटा होता है, उस डेटा की हेल्प से ही जो है ये क्या करता है, प्रेडिक्शन करता है। अब देखिए supervised learning algorithm भी टू टाइप के होते हैं, जिसमें कि पहला होता है आपका रिग्रेशन। रिग्रेशन एल्गोरिथम की अगर हम बात करें तो ये ऐसा एल्गोरिथम होता है जो क्या करता है, प्रेडिक्ट करता है न्यूमेरिकल वैल्यूज़ को। जो भी इनपुट वेरिएबल्स दिए जाते हैं उसके बेस पे न्यूमेरिकल वैल्यू को ये प्रेडिक्ट करता है। तो इस टाइप के एल्गोरिथम का यूज़ किया जाता है न्यूमेरिकल वैल्यू को प्रेडिक्ट करने के लिए। यहाँ पे आप लोग डायग्राम में देख सकते हैं, जैसे कि एक पीरियड ऑफ टाइम में क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं डेटा में, उस चीज़ को रिफ्लेक्ट करेगा ये आपका रिग्रेशन एल्गोरिथम। एग्जाम्पल के तौर पे एक हाउस है तो उसका प्राइस जो है वो क्या होगा दो साल बाद या तीन साल बाद क्या होगा, ये प्रेडिक्ट कौन करेगा, ये रिग्रेशन एल्गोरिथम करेगा। वो करंट प्राइस देखेगा, उसका प्रीवियस प्राइस देखेगा और किस किस तरीके से प्राइस में चेंजेस आ रहे हैं, मतलब कि जो कॉस्ट होगी उस हाउस के एरिया में, तो उसके हिसाब से क्या करेगा, प्रेडिक्ट करेगा डेटा को। एक साल बाद क्या कॉस्ट होगी, दो साल बाद क्या कॉस्ट होगी, इस तरीके से प्रेडिक्ट करेगा। इसके अलावा शेयर मार्केट वगैरह हो गया, इस टाइप का डेटा प्रेडिक्ट करने के लिए भी रिग्रेशन एल्गोरिथम का यूज़ किया जाता है। तो बेसिकली रिग्रेशन एल्गोरिथम का यूज न्यूमेरिकल वैल्यू को प्रेडिक्ट करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें क्लासिफिकेशन एल्गोरिथम की, तो यहाँ पे हो जाता है क्लासिफिकेशन। ये क्या करता है, क्लासिफिकेशन करता है और या फिर आप कह सकते हैं कैटेगराइज करता है डेटा को, अलग-अलग कैटेगरी में जो है डेटा को डाल देता है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं क्लासिफिकेशन कर दिया है, ये अलग कैटेगरी है और ये अलग कैटेगरी है, मतलब कि अलग-अलग कैटेगरी में जो है डेटा को रखेगा और उसके हिसाब से जो है आपको आउटपुट देगा। जैसे कि मान लीजिए जेंडर टाइप करके दे दिए मेल और फीमेल, तो मेल अलग कर देगा, फीमेल अलग कर देगा, मतलब क्लासिफिकेशन करेगा। इसके अलावा देखिए येस नो हो गया, ट्रू फॉल्स हो गया, इस तरीके से जो है ये क्लासिफिकेशन कर देता है। जैसे कि मान लीजिए एक मेल आ रहा है आपको, तो वो स्पैम है या नहीं है, इस चीज़ को ये कैटेगराइज किस तरीके से करेगा, वहाँ पे जो ये चेक करेगा कि जो मेल आया है उस मेल में ऐसी क्या चीज़ें हैं कि वो स्पैम कंसिडर किया जा सकता है। तो कुछ भी ऐसे क्राइटेरिया होंगे जिसको कि ये चेक करेगा और उसके बाद में जो है ये चेक करेगा कि अगर वो स्पैम है तो उसको स्पैम की कैटेगरी में डाल देगा, जो स्पैम वाला फोल्डर होता है उसमें डाल देगा, और स्पैम नहीं होगा तो डायरेक्टली आपके इनबॉक्स में डाल देगा। तो इस तरीके से कैटेगराइजेशन होता है या फिर आप कह सकते हैं क्लासिफिकेशन होता है क्लासिफिकेशन एल्गोरिथम में।
तो मुझे लग रहा है आप लोगों को supervised learning algorithm के दोनों टाइप समझ में आ गए होंगे। अब बात करते हैं अगले टाइप के एल्गोरिथम की, जो कि है अनसुपरवाइज्ड एल्गोरिथम। और इसमें देखिए जो है आपका अनलेबल्ड डेटा होता है, मतलब कि यहाँ पे लेवल नहीं दे रखे होते हैं, डेटा जो होता है वो आपका अनलेबल्ड होता है, कोई भी लेबल यहाँ पे दिए हुए नहीं होते हैं। जैसे कि ये डेटा है तो यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है कि कौन सा रेक्टेंगल है, कौन सा ट्रायंगल है, कौन सा सर्कल है, ये चीज़ यहाँ पे लिखी हुई नहीं है, लेबल लिखे हुए यहाँ पे नहीं है। तो यहाँ पे क्या होगा, जो एल्गोरिथम होगा वो यहाँ पे शेप के अकॉर्डिंग जो है इसको अलग-अलग कर देगा। जैसे कि यहाँ पे सिमिलर शेप के देखिए ये दिख रहे हैं तो इसको अलग कर दिया है, इसके अलावा सिमिलर शेप के ये दिख रहे हैं तो इनको अलग कर दिया, ये सिमिलर शेप के दिख रहे हैं तो ये अलग कर दिया। तो इस तरीके से सिमिलर शेप के जो है डेटा को ये अलग कर देगा और उसी के हिसाब से ये आपको रिजल्ट देगा। ये जो है आइडेंटिफाई कर लेगा पैटर्न को, ये पैटर्न को आइडेंटिफाई करेगा कि इसका पैटर्न क्या है और उसके हिसाब से जो है आपको आउटपुट देगा। तो ये होता है अनसुपरवाइज लर्निंग, कि यहाँ पे जो है कोई भी लेबल लगा हुआ नहीं है। मुझे लग रहा है आप लोगों को ये क्लियर हो रहा होगा। और देखिए अनसुपरवाइज लर्निंग एल्गोरिथम भी टू टाइप के होते हैं। तो इसमें पहले टाइप की अगर हम बात करें तो पहला टाइप होता है क्लस्टरिंग और दूसरा टाइप होता है यहाँ पर एसोसिएशन। तो दोनों की बात कर लेते हैं। क्लस्टरिंग एल्गोरिथम की अगर हम बात करें तो इसमें क्लस्टराइजेशन होता है। क्लस्टराइजेशन का मतलब है कि ये जो है आपके सेम टाइप के ऑब्जेक्ट के जो है ग्रुप क्रिएट कर देता है। जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे इस तरीके से रॉ डेटा दिया गया है, तो यहाँ पे देखिए सिमिलर वाले जो है इसने एक तरफ कर दिए हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो भी सेम पैटर्न वाले हैं वो इसने अलग-अलग कर दिए हैं। तो इस तरीके से ये क्या कर देता है, ग्रुप फॉर्म कर देता है और इसी चीज़ को बोला जाता है क्लस्टरिंग। तो मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ रहा होगा ये किस तरीके से काम करता है। दूसरे टाइप की अगर हम बात करें तो होता है एसोसिएशन। और एसोसिएशन में देखिए क्या होता है, एसोसिएशन जो लर्निंग एल्गोरिथम होता है तो ये अनसुपरवाइज लर्निंग एल्गोरिथम का पार्ट है। और यहाँ पे क्या होता है, ये चेक करता है रिलेशनशिप बिटवीन वेरिएबल, मतलब कि ये जो है चीज़ों के बीच में रिलेशनशिप को चेक करता है। और इसका जो है जनरली यूज़ किया जाता है प्रोडक्ट को एनालाइज करने में, मतलब कि जो मार्केट की स्ट्रेटेजी वगैरह है उनको इम्प्रूव करने के लिए जो है एसोसिएशन लर्निंग एल्गोरिथम का यूज़ किया जाता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए एक कस्टमर मार्केट में गया है जहाँ पे कि टूथब्रश भी रखा हुआ है, टूथपेस्ट भी रखा हुआ है, तो इस तरीके से डिफरेंट आइटम रखे हुए हैं। तो मान लीजिए उसने परचेज करा है टूथब्रश, तो टूथब्रश परचेज करने के बाद में यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो पर्सन जो है टूथपेस्ट भी जो है परचेज कर ले, क्योंकि यहाँ पे देखिए दोनों के बीच में क्या है, रिलेशनशिप है, क्योंकि जो टूथब्रश है वो डायरेक्टली रिलेटेड है किससे, टूथपेस्ट से। तो इस तरीके से बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि दोनों ही प्रोडक्ट को ये परचेस करे, कि इसने अगर जो है टूथब्रश को परचेस करा है तो हो सकता है ये क्या करेगा, टूथपेस्ट को भी जो है ये परचेस करेगा। तो इस तरीके से यहाँ पे क्या हुआ, एसोसिएशन हुआ कि यहाँ पे जो है रिलेशन को चेक किया जा रहा है। दूसरे एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो देखिए दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पे है, मान लीजिए कस्टमर टू है एक, और इसने मान लीजिए परचेस करा है ब्रेड, तो यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि हो सकता है ये पर्सन जो है ब्रेड के साथ में जो है बटर भी क्या कर ले, परचेस कर ले, क्योंकि बटर का रिलेशनशिप जो है ब्रेड से है। इसके अलावा हो सकता है ये पर्सन जो है एग भी परचेस कर ले। मान लीजिए इस तरीके से सारे आइटम रखे हुए हैं तो हो सकता है ये एग भी परचेस कर ले, या हो सकता है ये दोनों चीज़ों को ही परचेस कर ले। भाई वो ऑमलेट बना के भी खा सकता है, वो ब्रेड पे जो है बटर लगा के भी खा सकता है। तो तीनों के बीच में यहाँ पर रिलेशनशिप है, तो चांसेस हैं कि यहाँ पे ब्रेड के साथ में बटर भी परचेस हो जाए या फिर आपके एग भी परचेस हो जाए। तो इस तरीके से जब एल्गोरिथम वर्क करता है तो ये कहलाता है एसोसिएशन लर्निंग एल्गोरिथम। मुझे लग रहा है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम बात करेंगे रीइंफोर्समेंट लर्निंग की। तो रीइंफोर्समेंट लर्निंग की अगर हम बात करें तो रीइंफोर्समेंट लर्निंग क्या है, एक तरीके से ऐसा मेथड है जहाँ पे कि कंप्यूटर को आप सिखाते हैं थ्रू रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट। भाई रिवॉर्ड और पनिशमेंट का जो कॉन्सेप्ट होता है वो रियल लाइफ में भी यूज होता है, मतलब कि हम ह्यूमन बीइंग पे भी अप्लाई होता है। जैसे कि अगर आप कोई अच्छा काम करते हैं तो आपके लोग तारीफ़ करते हैं, और तारीफ़ करते हैं तो आपको अच्छा लगता है और आपका जो है और अच्छा करने का मन करता है। तो ये क्या है, एक तरीके का रीइंफोर्समेंट है। और देखिए रीइंफोर्समेंट जो है वो आपका पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए क्लास में अगर आपके टीचर ने आपसे कोई क्वेश्चन पूछा और आपने जो है आंसर दे दिया और टीचर ने बोला वेरी गुड और सारी क्लास से जो है क्लैपिंग करा दी, तो वो क्या है, एक तरीके का पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट है। और फिर जो है नेक्स्ट टाइम के लिए आप और ज़्यादा पढ़ेंगे, आपको जो बहुत अच्छा लगेगा और आपके अंदर मोटिवेशन आएगा और ज़्यादा पढ़ने का। और निगेटिव रीइंफोर्समेंट की अगर हम बात करें तो मान लीजिए आपसे क्लास में क्वेश्चन पूछा गया और आप जो है उसका आंसर नहीं दे पाए, तो उस केस में जो है आपके सर ने आपको डांट दिया और आपको जो है बहुत ज़्यादा बुरा लग गया, मतलब कि आपको ऐसा फील हुआ कि अब जो है मैं पढ़ूंगा और नेक्स्ट टाइम जो है मैं इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दूंगा, मतलब कि नेक्स्ट टाइम सर जब भी पूछेंगे मुझसे तो मैं आंसर दूंगा। तो आप जो है मोटिवेट हो गए पढ़ने के लिए कि मुझे जो है आप सर को सारे आंसर देने हैं। तो उस केस में क्या हुआ, वो हो गया आपका निगेटिव रीइंफोर्समेंट, मतलब कि आपको मोटिवेशन तो मिला पढ़ने के लिए लेकिन निगेटिव तरीके से मिला, मतलब कि डांटने के बाद जो है आपके अंदर रीइंफोर्समेंट आया तो वो कैसा हो गया, वो निगेटिव रीइंफोर्समेंट हो गया। तो इसी तरीके से कंप्यूटर भी जो है निगेटिव और पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट की हेल्प से सीखता है, जिसमें होता क्या है, कंप्यूटर एजेंट जो होता है वो ट्राई करता है डिफरेंट एक्शंस को और उसके जो एक्शन होते हैं उनके रिस्पॉन्स में उसे रिसीव होते हैं पॉजिटिव या फिर निगेटिव फीडबैक। अगर वो गलत एक्शन करेगा, मतलब कि गलत रिस्पॉन्स देगा, तो उस केस में जो है आप क्या करेंगे, निगेटिव फीडबैक देंगे, और अगर वो सही चीज़ करेगा तो आप क्या करेंगे, पॉजिटिव फीडबैक देंगे। तो इस तरीके से ये होती है रीइंफोर्समेंट लर्निंग। तो ये मैंने आपको बता दिया कि ये आपकी पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है। पॉजिटिव कब होगी, जब जो एजेंट है वो रिसीव करेगा पॉजिटिव फीडबैक, तो उस केस में क्या हो जाएगी, पॉजिटिव लर्निंग हो जाएगी, मतलब कि पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट हो जाएगा। और नेगेटिव कंडीशन कब होगी, नेगेटिव आपकी तब होगी जब जो एजेंट है वो आपका क्या कर रहा है, रॉन्ग डिसीजन ले रहा है, मतलब कि जो आउटपुट दे रहा है वो सही नहीं दे रहा है, तो उस केस में क्या होगा, उसे नेगेटिव फीडबैक मिलेंगे और उसके बेस पे वो जो है क्या करेगा, अपने आप को इम्प्रूव करेगा। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को समझ में आ रहा होगा रीइंफोर्समेंट लर्निंग क्या होती है। इसको समझाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे इमेज भी लगा रखी है कि पॉजिटिव का एग्जांपल क्या हो गया कि यहाँ पे जो है चॉकलेट मिल रही है, उसने होमवर्क कंप्लीट कर लिया तो उसे चॉकलेट मिल रही है, तो ये जो बच्ची है क्या हो जाएगी, मोटिवेट हो जाएगी और नेक्स्ट टाइम जो है और ज़्यादा अच्छे से वर्क करेगी।
इसके अलावा दूसरी वाली इमेज की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए इसने वर्क नहीं करा तो यहाँ पे इसको डांट पड़ रही है। तो ये क्या है, एक तरीके का निगेटिव रीइंफोर्समेंट है। इसमें क्या होगा, जो बच्ची है उसे लगेगा कि मेरी डांट पड़ेगी इसलिए मुझे क्या करना चाहिए, वर्क कंप्लीट कर लेना चाहिए। तो इस तरीके से जो लर्निंग होती है that is called reinforcement learning. मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब हम डिस्कस करेंगे Machine Learning के एप्लीकेशंस के। तो देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बहुत सारे एप्लीकेशन होते हैं Machine Learning के। तो यहाँ पे जो कुछ मेन है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले अगर हम बात करें तो Machine Learning का जो यूज होता है वो होता है ऑटोमेटिक स्पीच रिकॉग्निशन मॉडल में। मतलब कि इसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, स्पीच रिकॉग्निशन कर सकते हैं। जैसे कि आप ऑडियो बोल रहे हैं तो ये टेक्स्ट में कन्वर्ट हो सकते हैं। जैसे कि नॉर्मली हम फ़ोन में करते हैं, जब हम बोलते हैं तो क्या करता है, हमारा फ़ोन टाइप कर देता है। तो ये क्या है, एक तरीके का Machine Learning का ही इम्प्लीमेंटेशन है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो Machine Learning का यूज़ कहाँ पे होता है, Machine Learning का यूज़ होता है गूगल मैप्स में। देखिए आप लोग देखते हैं गूगल मैप्स में आपको ट्रैफिक अलर्ट मिल जाता है कि कहाँ पे आपका ट्रैफिक है, किस एरिया में कितना ट्रैफिक है, कितनी देर में जो है ट्रैफिक वहाँ से हट जाएगा। तो ये क्या करता है, ये प्रिडिक्ट करता है, मतलब कि एक एल्गोरिथम पे वर्क करता है। तो उस हिसाब से आपको प्रिडिक्ट करके बता देता है कि इतनी देर में जो है यहाँ पे ट्रैफिक हट जाएगा या फिर जो है यहाँ पे ट्रैफिक आपका हो सकता है। तो ये भी क्या है, एक तरीके का इंप्लीमेंटेशन है किसका, Machine Learning का। इसके अलावा अगर हम बात करें तो Machine Learning का बहुत ज़्यादा यूज होता है चैटबॉट में। देखिए चैटबॉट आपने देखे होंगे, बहुत सारी कंपनीज के जो हैं चैटबॉट होते हैं कि आप कुछ भी मैसेज टाइप करते हैं तो वहाँ पे जो कोई पर्सन रिप्लाई नहीं करता है वो चैटबॉट होते हैं। उनको ट्रेन किया गया होता है कि किस टाइप के मैसेज का क्या रिप्लाई करना है। तो इस तरीके से जो है ऑटोमेटिक रिप्लाई वहाँ पे आपको मिलते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो गूगल ट्रांसलेटर में भी जो है Machine Learning का एप्लीकेशन होता है। जो गूगल ट्रांसलेट आप यूज़ करते हैं, जहाँ पे कि आप टाइप करते हैं Hindi to English, English to Hindi या फिर किसी और लैंग्वेज में ट्रांसलेट करते हैं, तो वहाँ पे भी Machine Learning का इंप्लीमेंटेशन किया गया है। क्योंकि देखिए कई बार ट्रांसलेशन में वहाँ पे मिस्टेक हो जाती है, तो ट्रांसलेशन भी वहाँ पे इंप्रूव लगातार कंप्यूटर अपने आप को कर रहा है। जो गूगल का ट्रांसलेटर है वो अपने आप को रेगुलरली इंप्रूव करता रहता है, जिससे कि एक्यूरेट रिजल्ट आपको दे सके। तो यहाँ पे भी क्या है, Machine Learning का इंप्लीमेंटेशन किया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो प्रिडिक्शन करने के लिए भी जो है Machine Learning का यूज़ किया जाता है। जैसे कि वेदर फॉरकास्टिंग हो गई, जो आपके वेदर ऐप्स होते हैं या फिर आप गूगल में जो है किसी भी लोकेशन का वेदर जो है आप चेक करते हैं तो वहाँ पे बेसिकली Machine Learning का ही इंप्लीमेंटेशन किया गया है। वहाँ पे उस एरिया का जो वेदर का डेटा होता है उसको एनालाइज करके जो है वो आपको बता देता है कि यहाँ पे कब बारिश होगी, कब धूप निकलेगी, ये चीज़ आपको प्रिडिक्ट कर देता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट है self driving cars. Self driving जो कार्स होती हैं वहाँ पे भी Machine Learning का इंप्लीमेंटेशन किया जाता है, क्योंकि वहाँ पे जो एल्गोरिथम होता है वो वर्क करता है। सेल्फ मोड में जो आपकी कार होती है वो ड्राइव होती है, तो वहाँ पे भी क्या हो रहा है, Machine Learning का इंप्लीमेंटेशन हो रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो Machine Learning का यूज होता है एड रिकमेंडेशंस में।
जो ऐड आपको देखने को मिलते हैं, चाहे वो यूट्यूब की बात कर लें, चाहे किसी और वेबसाइट की बात कर लें, आपको देखिए ऐसे ऐड देखने को मिलते हैं जो चीज़ें आप सर्च कर रहे होते हैं, चाहे फ्लिपकार्ट पे चेक कर रहे हो, चाहे अमेजन पे चेक कर रहे हो, और सडनली आपको ये रियलाइज़ होता है कि अमेजॉन पे आपने ये चीज़ देखी और उसी चीज़ का जो है आपको ऐड आ गया। तो ऐसा बहुत बार होता है। तो यहाँ पे भी देखिए Machine Learning का इम्प्लीमेंटेशन होता है, जो आपका डेटा होता है वो कलेक्ट किया हुआ होता है और उसी के हिसाब से आपको रिकमेंडेशन दिखाई जाती हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट यूज होता है वर्चुअल असिस्टेंट्स में। देखिए वर्चुअल असिस्टेंट क्या होते हैं, ये जो है एक तरीके के असिस्टेंट टाइप ही होते हैं, मतलब कि एक तरीके से कह सकते हैं चैटबॉट की तरह ही होते हैं, लेकिन ये जो है आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए होते हैं। आपकी कुछ क्वेरीज हैं तो उनके आपको आंसर मिलेंगे, लेकिन एक्चुअल में वो जो है पर्सन नहीं होते हैं, वो वर्चुअल असिस्टेंट होते हैं। मतलब कि एक तरीके से प्रोग्रामिंग की हुई होती है, एक तरीके से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वहाँ पे वर्क कर रही होती है। तो वहाँ पे जो भी क्वेरीज होती हैं उसके हिसाब से रिस्पॉन्स बना के जो है वहाँ पर डेटा में फीड कर दिए जाते हैं और जैसी क्वेरी होती है उसके हिसाब से क्या होते हैं वो रिस्पॉन्स देते हैं, मतलब कि सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट एप्लीकेशन की बात करें तो नेक्स्ट एप्लीकेशन होता है ईमेल और स्पैम फिल्टरिंग में। जैसा कि मैंने आपको एग्जांपल देके भी बताया कि जो ईमेल्स आते हैं उनको फ़िल्टर करने के लिए भी जो है Machine Learning का यूज़ किया जाता है, क्योंकि कौन सा ईमेल जो है स्पैम है या नहीं है, इस चीज़ को डिसाइड करने के लिए Machine Learning का इम्प्लीमेंटेशन किया जाता है। और वो जो है इस चीज़ को एनालाइज करती है, कुछ पैरामीटर्स होते हैं उसको चेक करती है, अगर वो पैरामीटर सही बैठते हैं स्पैम वाले तो स्पैम की कैटेगरी में जाता है, और अगर नहीं बैठते हैं तो वो डायरेक्टली आपके मेल बॉक्स में चला जाता है। तो इस तरीके से ईमेल फिल्टरिंग के लिए भी क्या होता है, Machine Learning का यूज़ होता है। तो यहाँ पे जो है मैंने कुछ मेन मेन आपको बता दिए हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं Machine Learning के, वो यहाँ पे हमने कवर नहीं करे हैं, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे चीज़ें आपको बता दी हैं। तो मुझे लग रहा है आप लोगों को सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी। तो स्टूडेंट इसी के साथ जो है आपका ये चैप्टर पूरा फिनिश हो गया है। इस चैप्टर के जितने भी टॉपिक थे वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं। मुझे लग रहा है आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। फिर भी अगर आप लोगों का कोई डाउट रह जाए तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो स्टूडेंट आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगले वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर। तो student that's it for this video, thanks for watching.